हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to add Mautic contacts in Google Sheets automatically. तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम Mautic और Google Sheets को कनेक्ट कर सकते हैं कि जैसे Mautic पे कोई नया कॉन्टैक्ट क्रिएट होगा तो ऑटोमेटिकली सेम कॉन्टैक्ट की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी Google Sheet की रो में, ताकि आप अपने सारे कॉन्टैक्ट्स का एक बैकअप रख सकें Google Sheet में और अपने डेटा को बाद में अच्छे से एनालाइज भी कर पाएं। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, Mautic और Google Sheets के बीच में कनेक्शन, एक integration बना के। इसमें हमारा ट्रिगर होगा कोई नया कॉन्टैक्ट क्रिएट होना Mautic पे और हमारा एक्शन होगा ऑटोमेटिकली सेम कॉन्टैक्ट जाके रिकॉर्ड हो जाना Google Sheet के रो में। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं Mautic और Google Sheets को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं कैसा automation Mautic और Google Sheets के बीच में कि जैसे ही Mautic पे कोई नया कॉन्टैक्ट क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली सेम कॉन्टैक्ट की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाए Google Sheet की रो में। अब ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से Google Sheets और Mautic के बीच में कनेक्शन बना के। चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग software है जहां मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट integrate कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मैंने एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब हमारे सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे, और एक नया वर्कफ्लो हमको यहाँ पे बनाना है। जैसे आप क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूँ add Mautic contacts in Google Sheets automatically. आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद आपको क्लिक करना है क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए हमको जानना होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है। तो देखिए आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी Mautic पे कोई नया कॉन्टैक्ट क्रिएट होता है, कोई नया कॉन्टैक्ट यहाँ पे ऐड होता है Mautic पे, तो सेम कॉन्टैक्ट को मैं एज अ बैकअप रखना चाहता हूँ अपनी Google Sheet की रो में और अपने डेटा को अच्छे से बाद में एनालाइज भी कर पाऊँ, इसलिए मैं उनका यहाँ पे एक बैकअप बना रहा हूँ।
अब Mautic पे क्या होगा, कॉन्टैक्ट क्रिएट होगा, उसकी डिटेल्स कहाँ ऐड होंगी, Google Sheet की रो में। तो जाएंगे हम Pabbly Connect पे, सबसे पहले चूज करेंगे हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन जिसका नाम है Mautic। यहाँ से मैंने चूज करी अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन और Mautic पे क्या हो रहा है, एक नया कॉन्टैक्ट क्रिएट हो रहा है। तो जो हमारा ट्रिगर इवेंट होगा वो होगा न्यू कॉन्टैक्ट आइडेंटिफाइड। जैसे ही Mautic पे कोई नया कॉन्टैक्ट आइडेंटिफाई होगा इंस्टेंटली हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा और एक्शन एप्लीकेशन मतलब Google Sheet पे क्या होगा, इंस्टेंटली उसकी डिटेल्स जाके हो जाएंगी रिकॉर्ड। तो एक्शन एप्लीकेशन हमारी होगी Google Sheet, एक्शन इवेंट हमारा होगा ऐड न्यू रो। अब देखिए Google Sheet और Mautic दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले Mautic का अकाउंट मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से, कि जैसे ही Mautic पे कोई नया कॉन्टैक्ट क्रिएट हो तो इंस्टेंटली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ अपने पास कैप्चर कर ले, ताकि हम सेम कॉन्टैक्ट को Google Sheet पे भी ऐड कर पाए। तो Mautic के अकाउंट कनेक्ट करने के लिए हमको यहाँ पे दिया है वेबहुक यूआरएल। वेबहुक यूआरएल का काम होता है दो एप्लीकेशंस के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना या एज अ ब्रिज की तरह करता है एक्ट। अब जैसे ही Mautic पे कोई नया कॉन्टैक्ट क्रिएट होगा तो उसकी डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ अपने पास कैप्चर करेगा वेबहुक यूआरएल की मदद से। तो देखिए यहाँ पे हमको सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि कैसे हमको ये वेबहुक यूआरएल सेटअप करना है। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ। ये वेबहुक यूआरएल आपको करना है कॉपी, जाना अपने Mautic के अकाउंट पे। Mautic के अकाउंट पे जाने के बाद राइट हैंड साइड पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेटिंग्स का, क्लिक करना आपको सेटिंग्स पे, फिर आपको जाना है वेबहुक्स पे। वेबहुक्स पे जाने के बाद आपको क्रिएट करना है एक नया वेबहुक, तो क्लिक करना आपको ऐड न्यू बटन पे और इस वेबहुक को सबसे पहले देना है एक नेम। तो मान लीजिए मैं इसको नेम देता हूँ टेस्ट integration. ये हमारे वेबहुक का नेम, कोई डिस्क्रिप्शन आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। ये हमारी सीक्रेट की। अब जो Pabbly Connect पे यूआरएल आपको मिला था ये सेम यूआरएल कॉपी करके आपको पेस्ट करना है यहाँ पे। इसी यूआरएल की मदद से जो भी नए कॉन्टैक्ट की डिटेल्स हैं वो Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। फिर आता है वेबहुक इवेंट्स। तो वेबहुक इवेंट हमारा क्या होगा, कॉन्टैक्ट आइडेंटिफाइड इवेंट। आप देख सकते हैं Pabbly Connect पे लिखा है कॉन्टैक्ट आइडेंटिफाइड इवेंट। अब ये वेबहुक तभी रन करेगा जब Mautic पे कोई नया कॉन्टैक्ट आइडेंटिफाई होगा। अब हमको क्लिक करना है अप्लाई पे, फिर क्लिक करना हमको सेव एंड क्लोज पे, और आप देखेंगे एक नया वेबहुक यहाँ पे जनरेट हो चुका है, एक नया वेबहुक हमने यहाँ पे सेटअप कर दिया है। वापस हम चेक करेंगे वेबहुक्स पे जाके और देखिए टेस्ट integration के नाम से एक नया वेबहुक यहाँ पे सेटअप हो चुका है। अब हम जाएंगे Pabbly Connect पे और Pabbly Connect रिस्पॉन्स का यहाँ पे वेट कर रहा है। आप देख सकते हैं वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स। और नोट में हमको बोला है कि अब हमको लॉग इन करना उस एप्लीकेशन में और करना है एक टेस्ट सबमिशन। इसका मतलब हमको जाना है Mautic के अकाउंट पे और एक डमी कॉन्टैक्ट यहाँ पे क्रिएट करके देखना है क्या उसकी डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर कर पा रहा है या नहीं। तो जाएंगे हम Mautic के अकाउंट पे, क्लिक करना आपको कंपोनेंट्स पे, फिर जाना आपको फॉर्म्स पे। तो देखिए एक फॉर्म मैंने यहाँ पे क्रिएट करके रखा है जिसका नाम है कॉन्टैक्ट फॉर्म। अब जैसे ही कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली वो same person as a contact add हो जाएगा Mautic पे। अब ये फॉर्म मैंने ऑलरेडी न्यू टैब पे ओपन करके रखा है, आप देख सकते हैं इसको मैंने फिल भी कर दिया है। ये है कॉन्टैक्ट का first name test, last name demo, ये उनकी mail ID test at the rate Pabblytudes dot com और ये है उनका मोबाइल नंबर। अब जैसे मैं सबमिट पे क्लिक करूंगा आप देखेंगे Mautic पे एक नया कॉन्टैक्ट हो जाएगा क्रिएट। तो चलते हैं Mautic के अकाउंट पे, क्लिक करते हैं कॉन्टैक्ट्स पे और देखिए टेस्ट डेमो के नाम से एक नया कॉन्टैक्ट यहाँ पे हो चुका है क्रिएट और यही सेम कॉन्टैक्ट की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर ली होगी। तो चलते हैं Pabbly Connect पे और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स हो चुका है रिसीव। इसका मतलब जैसे ही Mautic पे कोई नया कॉन्टैक्ट क्रिएट हुआ है उसकी डिटेल्स Pabbly Connect ने अपने पास कैप्चर कर ली है। तो ये था लास्ट नेम डेमो। देखिए सारी डिटेल्स वन बाय वन करके हमको मिल चुकी है और ये थी उनकी मेल आईडी। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ integration है वो वर्क कर रहा है। हमने Mautic के अकाउंट को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जैसे ही Mautic पे कोई नया कॉन्टैक्ट क्रिएट होगा उसकी डिटेल्स Pabbly Connect ने अपने पास कैप्चर कर लेगा। अब सेम कॉन्टैक्ट की डिटेल्स हम ऐड करना चाहते हैं Google Sheet की रो में बैकअप के लिए, तो क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे और अब गूगल का अकाउंट मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे, क्लिक करना है साइन इन विद गूगल, फिर आपको चूज करना अपना अकाउंट जिसमें आप नया कॉन्टैक्ट क्रिएट करना चाहते हैं। अकाउंट चूज करने के बाद फिर आपको एक्सेस प्रोवाइड करनी है Pabbly Connect को Google Sheet से कनेक्ट करने के लिए, और जैसे मैं अलाउ पे क्लिक करूंगा Google Sheets का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे हो चुका है सक्सेसफुल। इसका मतलब गूगल का अकाउंट कनेक्ट हो चुका है। फिर हमको चूज करनी है स्प्रेडशीट कि किस पर्टिकुलर स्प्रेडशीट में आप सारे कॉन्टैक्ट की डिटेल्स ऐड करना चाहते हैं। तो देखिए जो मेरी स्प्रेडशीट का नेम है वो है Mautic Contacts. ये एक मैंने स्प्रेडशीट बना के रखी है। यहाँ पे मैंने कुछ कॉलम्स बनाए हैं जैसे कि first name, last name, email, contact number. अब जैसे ही ये स्प्रेडशीट मैं Pabbly Connect पे चूज करूंगा ऑटोमेटिकली ये कॉलम आपको वहां पे दिखने लग जाएंगे। तो जाएंगे हम Pabbly Connect पे, चूज करेंगे हमारी स्प्रेडशीट Mautic Contacts, और जैसे ही स्प्रेडशीट मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करी है, शीट हमारा सिस्टम ऑटोमेटिकली कर लेगा डिटेक्ट, क्योंकि एक ही शीट मैंने यहाँ पे क्रिएट करके रखी है, इसके अलावा कोई भी शीट मैंने यहाँ पे नहीं बनाई है। तो अब हम जाएंगे Pabbly Connect पे और देखिए सारे कॉलम्स आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। अब वन बाय वन करके ये कॉलम्स हमको करने हैं फिल, और ये हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब Mautic से, इसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे आप इस ब्लैंक फील्ड पर क्लिक करेंगे तो Mautic जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था ट्रिगर एप्लीकेशन से वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो यहाँ पे हम डेटा सर्च करेंगे। फर्स्ट नेम क्या था, टेस्ट। यहाँ से हम सर्च करेंगे टेस्ट और देखिए ये थी फर्स्ट नेम की वैल्यू टेस्ट, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया मैप। इसी तरीके से जो लास्ट नेम था, लास्ट नेम भी हम करेंगे मैप। लास्ट नेम क्या था, डेमो, तो ये इसको भी मैंने यहाँ पे कर दिया मैप। ऐसे आप डेटा सर्च कर सकते हैं। फिर आती है कॉन्टैक्ट की मेल आईडी, तो ये थी उनकी mail ID, at the rate जैसे टाइप किया मैंने तो मेल आईडी पे हमको यहाँ पे दिख गई है test at the rate Pabblytudes dot com, और फिर हम यहाँ पे मैप करेंगे कॉन्टैक्ट नंबर। तो वापस डेटा हम सर्च करेंगे, प्लस नाइन वन जैसे मैं टाइप करूंगा तो देखिए ये था उस कॉन्टैक्ट का कॉन्टैक्ट नंबर। सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे कर दी है मैप। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि ये मैपिंग का मतलब क्या होता है और उसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया।
तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा मैंने Mautic पे क्रिएट किया है, जैसे कोई नया कॉन्टैक्ट मैं यहाँ पे क्रिएट करूंगा तो ऑटोमेटिकली सेम कॉन्टैक्ट की डिटेल्स, जो नया कॉन्टैक्ट है उसकी डिटेल्स यहाँ पे आके हो जाएंगी अपडेट, हमारा वर्कफ्लो होगा ट्रिगर और सेम डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी Google Sheet की रो में। क्योंकि मैपिंग वाला जो डेटा है वो हमेशा होता रहता है चेंज जब भी हमारा वर्कफ्लो होगा ट्रिगर। अगर हम ये डेटा यहाँ पे मैनुअली टाइप कर देते हैं, मतलब कुछ इस तरीके से, तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक या परमानेंट और ये डेटा कभी चेंज नहीं होता। इसलिए मैपिंग होती है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस। अब जैसे मैं save and send test request के बटन पर क्लिक करूंगा, ये डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी Google Sheet की रो में। और देखिए एपीआई रिस्पॉन्स हमको मिल चुका है, जो कि एक पॉजिटिव एपीआई रिस्पॉन्स है। इसका मतलब ये डिटेल्स जा चुकी है। तो चलते हैं हमारी Google Sheet पे और देखिए सारी डिटेल्स यहाँ पे आके हो चुकी है ऐड। ये था कॉन्टैक्ट का first name test, last name demo, ये थी उनकी मेल आईडी और कॉन्टैक्ट नंबर था उनका ये। इसका मतलब जो automation हमने बनाया है वो सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा automation बना दिया है जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। जैसे अब Mautic पे कोई नया कॉन्टैक्ट क्रिएट होगा, इंस्टेंटली उसकी डिटेल्स जाकर रिकॉर्ड हो जाएंगी Google Sheet की रो में। तो ये चेक करते हैं इस automation को हम रियल टाइम में। वापस चलते हैं हम हमारे फॉर्म पे। इस फॉर्म को मैं करूंगा फिल इस बार कुछ डिफरेंट डिटेल्स के साथ और एक नया कॉन्टैक्ट क्रिएट करके देखूंगा Mautic पे क्या उसकी डिटेल्स जाकर रिकॉर्ड हो रही है Google Sheet की रो में या नहीं। तो देखिए कॉन्टैक्ट का फर्स्ट नेम है फ्रेश, लास्ट नेम है यूजर, ये है उनकी मेल आईडी, ये है उनका मोबाइल नंबर। क्लिक करूंगा मैं सबमिट पे और एक नया कॉन्टैक्ट मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है Mautic पे। अब देखते हैं हम Google Sheet पे चल के और देखिए इंस्टेंटली सेम कॉन्टैक्ट की डिटेल्स यहाँ पे आके हो चुकी हैं ऐड आपके सामने। फर्स्ट नेम है कॉन्टैक्ट का फ्रेश, लास्ट नेम है यूजर, ये है उनकी मेल आईडी और ये है उनका कॉन्टैक्ट नंबर। इसका मतलब जो automation हमने बनाया है वो सही से काम कर रहा है। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के integration Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thank you.